नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd में आपरेटर ने अपना जाल बिछाना चालू कर दिया है और फिर से जो है वो एक बड़ी साजिश रचने का यहाँ पर नया पैतरा जो है चालू कर दिया है। और यदि आपरेटर की इस नई साजिश में आप फंस गए तो कहीं ना कहीं हैवी लॉस आप करने जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के सामने कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स पेश करूंगा और कुछ ऐसे अहम खुलासे करूंगा जिसको समझने के बाद आपके अंदर कॉन्फिडेंस जो है डेवलप होगा। देखिए, स्टॉक मार्केट में प्राइस से ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट चीज़ होती है अपने इमोशन को कंट्रोल करना। और जो नए इन्वेस्टर हैं, जो अभी अभी जिनका डीमेट अकाउंट खुला है, वो RSI, technical indicator, Bollinger band, दुनिया भर का जो है ताम झाम लगा के बैठे रहते हैं। और जो जरा सा एक फेक न्यूज आता है तो जो है वो क्या करते हैं, शेयर को तुरंत सेल कर देते हैं और उनके मन में ये डर है कि कहीं शेयर यहाँ से और नीचे न चला जाए। तो ऐसी ही एक न्यूज आई है कि mutual funds sells Yes Bank Limited Vodafone Idea stake, यानी कि म्यूचुअल फंड्स ने जो है अपना स्टेक यहाँ पर सेल किया है Yes Bank Ltd और Vodafone idea लिमिटेड में। और ये शेयर सेल करके, इन दोनों के स्टेक्स को सेल करके इन्होंने राकेश झुनझुनवाला, जिसे हम आरजे नाम से आरजे सर कहते हैं, तो राकेश झुनझुनवाला जिन जिन कंपनियों में इन्वेस्ट किए हैं उनमें इन्होंने इन्वेस्ट किया है। तो डोमेस्टिक फंड मैनेजर आप देखें तो पार्ट एक डोमेस्टिक फंड मैनेजर जो है यानी डीआई जो है वो जो है Vodafone idea लिमिटेड और Yes Bank Ltd से अपना स्टेक जो है कम किए हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बताऊं दोस्तों, ये डेटा जो है अगस्त का है। तो म्यूचुअल फंड्स कब खरीदारी करते हैं, कब बेचते हैं, वो उनका फैसला है। यदि आप इनको देखकर आप अपना पोर्टफोलियो क्रिएट करेंगे और इनको देखकर आप डिसाइड करेंगे तो आप कहीं ना कहीं बड़े लॉस में जाएंगे। स्टॉक मार्केट में आप अपना दिमाग लगाइए। पहले इनका 155 करोड़ का स्टेक था, अब जो है 137 करोड़ का हो गया है। तो इससे क्या है कि जो नए निवेशक हैं, जो अभी अभी जिन्होंने स्टॉक मार्केट में एंट्री ली है, वो सोचेंगे अरे यार कल तो 12% की तेज़ी थी, आज 2% की तेज़ी, Yes Bank Ltd में म्यूचुअल फंड्स वालों ने बेच दिया, अब मैं एक काम करता हूँ, मैं बेच देता हूँ। और जैसे ही बेचेंगे फिर अगले दो, एक हफ्ते के बाद कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक फिर 10% ऊपर आएगा। फिर सोचेंगे अरे यार मैंने बेच के बहुत बड़ी गलती की। और दूसरी सबसे पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर आई है कि Yes Bank Ltd का जो फाइनेंशियल ईयर 2022 का जो है ये ईयर है, इसमें एक ज़बरदस्त जो है ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि क्वार्टर वन के रिजल्ट में जो 207 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ है Yes Bank Ltd में, तो Yes Bank Ltd ने यहाँ पर साबित कर दिया है कि इसका जो क्वार्टर टू का जो रिजल्ट आएगा, यानी जुलाई अगस्त सितंबर, यानी सितंबर महीने का जो रिजल्ट आएगा, इसकी परफॉर्मेंस पहले रिपोर्ट की पहले रिजल्ट से जो है काफ़ी अच्छी होगी, क्योंकि यहाँ पर आईसीआरए ने भी अपनी रिपोर्ट में कहा है कि Yes Bank Ltd की डिपॉजिट जो है बढ़ रही है और कासा रेशियो और डिपॉजिट्स, यही दो ऐसे पॉइंट्स हैं जो Yes Bank Ltd की नैया को जो है आगे पार करेंगे। और इसके जो MD and CEO हैं मिस्टर प्रशांत कुमार, जब से उन्होंने Yes Bank Ltd की कमान संभाली है तब से जो है इसी दो कोर पॉइंट पे वो अपना पूरा फोकस बनाए हुए हैं कि बैंक में डिपॉजिट्स की संख्या को ग्रोथ किया जाए और बैंक की कासा रेशियो को जो है मेंटेन किया जाए। आज की डेट में देखें तो 2.01% की शानदार तेज़ी देखने को मिली और कल की तेज़ी आप भूलिएगा मत, क्योंकि कल भयंकर तेज़ी हुई थी और कल की तेज़ी में तकरीबन 12% का जो है बम्पर जंप देखने को मिला था। तो जो लोग बोल रहे थे कि Yes Bank Limited single digit में आएगा, आज वो लोग काफ़ी नाराज़ होंगे, क्योंकि जैसे ही ग्यारह रुपये के नीचे गया था लोग जो है सेल कर दिए थे। ग्यारह रुपये पचास पैसे के बीच में काफ़ी हैवी सेलिंग आई थी, जिसके कारण जो है इसमें ज़्यादा सेलिंग प्रेशर आया और शेयर ने ग्यारह रुपये के नीचे भी पोजीशन आया। लेकिन मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहता हूं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर कीजिएगा, पिछले एक साल से क्या Yes Bank Ltd का शेयर कभी नौ रुपये के प्राइस पे आया है? पिछले एक साल से यदि आया है तो कब आया है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत से लोग बोल रहे हैं कि Yes Bank Limited single digit में आ जाएगा। ईएमके ग्लोबल का टारगेट कितना था? छः रुपये का। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का कितना था? आठ रुपये का। तो ब्रोकिंग एजेंसियों का काम है मार्केट में ट्विस्ट पैदा करना, मार्केट में रोमांच पैदा करना। आपका काम क्या है? आपका काम है न्यूज़ को इग्नोर करना और अपना दिमाग लगाना। यहाँ पर देखें तो पिछले छः हफ्तों के रिकॉर्ड को जो है हैवी वॉल्यूम के साथ जो है 16% की जो है दो दिनों में आपको तेज़ी देखने को मिली है Yes Bank Ltd में। ये पिछले छः हफ्तों के, यानी आप सोच सकते हैं सेवन इंटू सिक्स यानी 42 डेज के बाद जो है यहाँ पर बम्पर तेज़ी देखने को मिला है Yes Bank Ltd में। तो शेयर्स को सेल्स करने से पहले, शेयर को बेचने से पहले आप अपने आप से एक क्वेश्चन कीजिएगा कि Yes Bank Ltd का ये जो नया मैनेजमेंट है इसकी कार्य प्रणाली कैसी है, क्या ये सही से काम कर रहा है, या क्या इसकी जो टारगेट है वो टारगेट पूरे हो रहे हैं। यदि ये सब क्वेश्चंस आप अपने आप से करेंगे तो फिर आप चिंता की जो ये, ये जो दो नाव पे आप खड़े हैं, बेचूं या खरीदूं, रखूं या क्या करूं, आपको जो है क्लियर कट जवाब अपने आप से मिलना चालू हो जाएगा। तो Yes Bank Ltd के जो सीईओ एंड MD है मिस्टर प्रशांत कुमार, हर वीडियो में मैं इनका जिक्र करता हूं, ये पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में काम कर चुके हैं। आपको बता दें कि Yes Bank Ltd में छः अलग अलग सेटलमेंट केस हुए हैं। आपको पता है कि सेबी ने डेढ़ करोड़ रुपए का फाइन लगाया था।
यानी 1.65 करोड़ का फाइन जो है Yes Bank Ltd में security exchange board of India की तरफ से फाइन लगाया था इलीगल ट्रांजैक्शन के मामले में। तो उसको भी यहाँ पर Yes Bank Ltd ने सेटल कर दिया है। और ये क्यों लगाया गया था और इसमें किन किन लोगों का हाथ था ये भी जानेंगे। तो इसमें जो है Yes Bank Ltd के जो एसेट क्वालिटी के जो मैनेजर हैं, यानी Yes Bank के जो टॉप लेवल के अधिकारी हैं, उन्होंने पहले जो है घोटाले किए थे, पहले जो है कुछ गड़बड़ ट्रांजैक्शन किए थे, तो इस कारण सेबी ने यहाँ पर फॉल्ट पकड़ा और 1.65 करोड़ का जो है फाइन लगाया। तो ये फाइन भी आज जो है Yes Bank Ltd ने पूरी कर दी। ये भी एक अच्छी और गुड न्यूज है Yes Bank Ltd के लिए। इसमें आशीष अग्रवाल, निरंजन बनोदकर, संजय नंबायर, देवा देवामलय देव, रजत मोंगा और शिवनंदन सेट्टीगर जो है शामिल थे, यानी पांच लोग जो है इस केस में शामिल थे। तो सेबी ने जो है आज अपनी ऑफिशियल नोटिस में ये बता भी दिया है कि Yes Bank Ltd की तरफ से जो फाइन लगाया गया था 1.65 करोड़ का, Yes Bank Ltd ने चुकता कर दिया है। अब आप बोलेंगे कि सर चार्ट पर क्या दिख रहा है, तो चार्ट भी बहुत कुछ बोलता है दोस्तों। जब Yes Bank Ltd में 12% का सर्किट नहीं लगा था, उससे पहले मैंने एक वीडियो लगा बनाया था और मैं बोला था कि आईसीआरए की बड़ी रिपोर्ट, यानी आईसीआरए ने बहुत बड़ा बयान दिया है और टेक्निकल फंडामेंटल के साथ साथ टेक्निकल चार्ट को भी आप देखिए, डेली देखेंगे 10 मिनट, सारी चीज़ें आप समझ में आ जाएगी। धीरे धीरे, मैं ये नहीं बोला हूँ कि 4 घंटा चार्ट ही देखिए, आप 10 मिनट का टाइम निकाल के एक बार चार्ट को ध्यान से देखिए वो कह क्या रहा है। तो आप चार्ट को देखेंगे तो पिछले 2 हफ्तों से एक लेवल पर खड़ा था, फिर वहाँ से एक बड़ा ब्रेकआउट हुआ और अभी Yes Bank Ltd किस रेंज पे खड़ा है, 50 डेज के जो है मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पर Yes Bank Ltd खड़ा है। जो मैंने ये रेड कलर की लाइन ड्रा की है, ये मूविंग एवरेज है, सिंपल मूविंग एवरेज है। तो 20 दिनों के और 50 दिनों के सिंपल मूविंग एवरेज के ऊपर इस समय Yes Bank Ltd ट्रेड कर रहा है। और कल जो आपको 12% का भयंकर विस्फोट देखा दिखने को मिला था, वो वॉल्यूम ऐसा नहीं कि फेक है, उस वॉल्यूम में जो, जो ज़बरदस्त तेज़ी आई है, यानी कि जो ब्रेकआउट हुआ है उस ब्रेकआउट में वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट आया है। और जब किसी स्टॉक्स में हैवी वॉल्यूम के साथ हैवी ब्रेकआउट आता है तो थोड़े देर तक वो रुकेगा, क्योंकि अचानक तो भागेगा नहीं। लोग सोच रहे थे 12% आ गया, कल 20% हो गया। झील का देख लीजिए, कल 40% था, आज 10% लगा, फिर जो है नीचे आ गया था। तो ऐसा नहीं होगा, बढ़ेगा, लेकिन आपको वेट करना आना चाहिए। यदि आप स्टॉक मार्केट में इंतज़ार करना नहीं पसंद करते हैं, आप सोचते हैं कि रातों रात करोड़पति बन जाएंगे, कल अपर सर्किट लग जाएगा, आज खरीद लेते हैं अगले हफ्ते डबल हो जाएगा, तो मैं हाथ जोड़ के आपसे निवेदन करता हूं कि आप कोई और बिजनेस देखिए, स्टॉक मार्केट आपके लिए नहीं है। स्टॉक मार्केट में जिस भी स्टॉक में यदि आपने अपना अमूल्य पैसा लगाया है तो इंतज़ार करने की क्षमता जो है डेवलप कीजिए। जब तक आप इंतज़ार करने की क्षमता डेवलप नहीं करेंगे तब तक स्टॉक मार्केट से आप पैसा नहीं कमा पाएंगे। आज की डेट में बात करें तो National Stock Exchange पर Yes Bank Ltd में आज की डेट में तैंतीस करोड़ इक्यासी लाख दो हज़ार चौंसठ की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से ग्यारह करोड़ छियासी लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ अड़सठ की अड़तालीस हज़ार नौ सौ अड़सठ की क्वांटिटी में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन पैंतीस दशमलव जीरो नौ परसेंट के करीब में यहाँ पर डिलीवरी जो है उठाई गई है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। नए हैं तो Jk EduTech को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।